प्यास के फाइदे बहुत होते हैं और ये बहुत ही शानदार घरेलू नुस्खा है प्यास खाने को स्वादिष्ट बनाने का काम तो करता ही है साथ ही ये एक बहतरीन ओशदी भी है कई बिमारियों में ये राम बान दवा के रूप में काम करता है प्यास में केलिसन और राइबो फ्लेविन परियाप्त मात्रा में पाया जाता है इतना ही नहीं प्यास में जीवाडू रोधी, तनाव रोधी, दर्द निवारक, पत्री, गठिया, लू, मधुमे और अन्य बिमारियों को कंट्रोल में करने की शक्ती भी होती है आज हम आपको बताएंगे कि प्यास हमारे कान के लिए किस तरह से फायदे मंद होती है आपने आज से पहले मोजे में प्यास रखके सोने के फायदों के बारे में तो सुना ही होगा साइन्स ने भी इस बात को माननेता दी है कि मोजे में प्याज रखके सोने से हमें कई तरह के स्वास्थ हिलाब मिलते हैं दरसल प्याज में मौजूद फॉस्फोरिक आसिट खून की धमनियों में घुस कर खून को शुद्ध बनाता है इसके अलावा जिन लोगों को जूते चपल पहनने के बाद पैरों में बद्बू की शिकायत होती है उसे भी ये उपाय जड़ से खत्म करता है लेकिन प्यास को कान में रखकर सोने से भी कई बिमारियों से बचा जा सकता है जिनको कान में दर्द या जनन की समस्या होती है उनके लिए भी ये एक अचू कुपाय है इस उपाय को करने के लिए एक प्यास लें और इसे साफ पानी से धो लें अब इसे छी लें और इसके अंदर का एक छोटा टुकडा निकाल लें टुकडा इतना बड़ा होना चाहिए कि कान के अंदर ना जाए और ना ही रात को सोते वक्त बाहर गिर जाए और रात को सोने से पहले इस टुकड़े को कान के खुले हुए बाहरी हिस्से पर रखें लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि प्यास कान के अंदर नहीं जाना चाहिए नहीं तो समस्या खड़ी हो सकती है राद भर ऐसा करने से सुभा आपको कान के दर्द में काफी हद तक आराम मिल सकता है इसके साथ ही ये उपाय कान में होने वाली जलन को भी दूर करता है कुछ दिनों तक ऐसा करते रहने से आप कान से जुड़ी लगभग सभी समस्याओं से चुटकारा पा सकते हैं दरसल ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्यास में मौजूद फॉस्फिरिक आसिड कान में किसी भी तरह की जलन और दर्द को दूर करता है इस उपाय को करते वक्त आपको राद भर प्यास की बदबु को जरूर जेलना पड़ सकता है लेकिन अगर आपके कान में दर्द होता है या आपको कान से जुड़ी कोई भी समस्या है ये प्यास कान में रखने वाला नुस्खा आपको उस समस्या से निजाद दिला देगा हेल्दी हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग्य इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा को धन्यवाद